टोक्यो पैरा ओलंपिक में सुहास यतिराज ने silver medal जीतकर इतिहास रच दिया है। एसएल फोर क्लास फाइनल में सुहास यतिराज फ्रांस के लूकास माजूर से हारकर गोल्ड मेडल से चूक गए। टोक्यो पैरा ओलंपिक में बैडमिंटन में यह भारत का तीसरा पदक है। गौतम बुद्ध नगर नोएडा के 38 वर्षीय जिला अधिकारी सुहास पैरा ओलंपिक में पदक जीतने वाले पहले आईएएस अधिकारी बन गए हैं। इससे पहले शनिवार को भारतीय शटलर प्रमोद भगत ने कमाल का प्रदर्शन करते हुए बैडमिंटन में गोल्ड मेडल जीता था। उड़ीसा के रहने वाले 33 साल के प्रमोद भगत ओलंपिक या पैरा ओलंपिक में गोल्ड जीतने वाले पहले भारतीय शटलर हैं। इनके अलावा इस इवेंट में भारत के मनोज सरकार ने ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया था। इसके साथ ही टोक्यो ओलंपिक में भारत की पदकों की संख्या अट्ठारह हो गई है। भारत ने अब तक पाँच गोल्ड, सात सिल्वर और छह ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। भारत टोक्यो पैरा ओलंपिक में निशानेबाजी में पाँच, बैडमिंटन में तीन पदक जीत चुका है। वहीं भारतीय शटलर कृष्णा नागर फाइनल में पहुंचकर भारत का उन्नीसवां पदक पक्का कर चुके हैं। तो दोस्तों, भारतीय खिलाड़ियों के लिए इस वीडियो को लाइक करें और यतिराज सुहास के लिए कमेंट बॉक्स में कॉन्ग्रेचुलेशन जरूर लिखें और लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करें।